हेलो एवरीवन, सभी को मेरा राम राम। आज मैं लेकर आ गई हूँ फोर वेज कुक्ड राइस, मतलब लेफ़्ट ओवर राइस है। तो आप चार तरीके से तड़का राइस, लेमन राइस और कॉर्न राइस, टमाटर वाले या फिर साउथ इंडियन या फिर चाइनीज़, कोई सा भी हो, आप चार तरीके से बनाकर, इजी तरीका है, बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स हैं घर में। तो सबसे पहले है हमारा corn rice, corn lemon rice. तो इसके लिए हमने एक पैन में तेल डाला, थोड़ा सा चिली डालेंगे, ग्रीन चिली, उसके बाद उबले हुए कॉर्न, थोड़ा सा गाजर और शिमला मिर्च। सब्जियाँ मेन होती हैं जो कि हेल्थ कॉन्शियस हैं, उनके लिए सब्जियाँ भी ज़रूरी है डालना। तो मैंने यहाँ पर कॉर्न के साथ साथ कुछ सब्जियाँ भी डाल दी। कुक्ड राइस डाल देंगे एक कप, उसके साथ चिली फ्लेक्स और मिक्स हर्ब्स के साथ सोया सॉस, नमक और थोड़ा सा लेमन जूस। मीन्स एक से दो चम्मच आपको लेमन जूस का यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि ये लेमन कॉर्न राइस है। बहुत ही टेस्टी, कोई भी इसमें टेस्ट मेकर डालने की ज़रूरत नहीं है, बस इतने से सिंपल इंग्रेडिएंट से ये बहुत ही टेस्टी एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल कॉर्न राइस बनकर तैयार हो जाएगा। तो बस इसे अब हमें थोड़ा सा सॉटे कर लेना है और लेमन राइस कॉर्न वाले बनकर तैयार हैं। तो इसकी प्लेटिंग कर लेंगे थोड़े से ग्रीन कोरिएंडर लीफ से और बनकर बढ़िया सा गर्मा गर्म हम सर्व कर सकते हैं। और सिर्फ ये इसको तड़का देने में दो से तीन मिनट लगता है। ना तो बहुत ज़्यादा सब्जियां पकाने की ज़रूरत है और ना ही बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत है और ना ही कोई एक्स्ट्रा मसाले इसमें जाते हैं। बहुत ही simple plain corn lemon rice बनकर तैयार है। नेक्स्ट है हमारा टोमेटो तड़का राइस। इसकी थोड़ी सी हम टोमेटो तड़का राइस की जो तड़का देंगे वो थोड़ा सा साउथ इंडियन टच से देंगे। थोड़ा सा साउथ इंडियन के लिए हमें इसमें क्या डालना है चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में हम घी या तेल डाल देंगे। मैंने यहाँ पर घी का यूज़ किया है। तो और उसके बाद थोड़ा सा जीरा, जो कि जीरा हमारा नॉर्थ इंडियन तड़का लगाएगा, और थोड़ा सा मस्टर्ड सीड, हरी मिर्चें स्लेट करके डाल दीजिए, एक से दो प्याज बारीक कटा हुआ डाल दीजिए और थोड़ा सा करी पत्ता। तो करी पत्ता बाद में हम डालेंगे क्योंकि इसका जो फ्रेगरेंस है वो जाए नहीं और इसका जो टेक्सचर और जो स्वाद है, खुशबू, वो बरकरार रहे तड़का के साथ। तो बस इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक के लिए भून लेंगे जब तक प्याज थोड़ी सी गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती। उसके बाद हम दो बड़े साइज़ के टमाटर अच्छे से चॉप करके डालेंगे।
अगर आप अच्छे से चॉप करके नहीं डालना चाहते तो आप टमाटर की प्यूरी भी बना के डाल सकते हैं, पर जो कटे हुए टमाटर होंगे वो ज़्यादा अच्छा टेस्ट देंगे। तो यहाँ पर जब टमाटर भी थोड़े से सॉफ्ट हो जाएँ, इसमें थोड़ा सा नमक, हल्दी और कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ी सी हींग डाल दीजिए। उसके बाद फिर से इसे मिक्स करना है और जब तक कि सारा तड़का अच्छे से मैशी सा मतलब अच्छा सा भून नहीं जाता, तब तक आप इसको भूनिए। उसके बाद कुक्ड राइस आपको डाल देना है। जो बचा हुआ चावल है या फिर आप इसे एक सीटी लगाया हुआ चावल जो है मतलब एक आ, कुकर में सिर्फ एक सीटी ही लगाना है, बहुत ज़्यादा कुक हुआ चावल नहीं होगा, वही चलेगा इसमें। तो बस उसे भी मिक्स करना है और हरी धनिया के साथ इसे सर्व करेंगे। तो बहुत अच्छा ये टोमेटो तड़का राइस बहुत ही तीखा और चटपटा सा बनकर तैयार होता है बिना किसी एक्स्ट्रा मसालों के। बस आपको कुछ सिंपल इंग्रेडिएंट्स घर के डालने होंगे जिससे कि आप restaurant style tomato tadka rice बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इसे गर्मा गर्म सर्व करिए, बिल्कुल आसान तरीके से बनाकर घर में restaurant style tomato tadka rice, जो जिसकी थोड़ी सी जो तड़का है वो थोड़ा सा साउथ इंडियन टच में लेकर चलेंगे पैटर्न तो बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। नेक्स्ट है हमारा South Indian tadka rice. ये mainly proper South Indian tadka rice है और ये बहुत हेल्दी होता है और बहुत ही बेसिक चीज़ों से बनकर तैयार हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल ले लिया है और आप कोई सा भी तेल यूज़ कर सकते हैं, आप बटर में भी बना सकते हैं, पर मैं जनरली तेल का ही यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पर तेल के बाद हमने डाला है थोड़ा सा राई दाना, उसके बाद मूंगफली और चना दाल और उड़द दाल। तो मूंगफली थोड़ा सा ज़्यादा ले लेंगे और चना और उड़द दाल एक एक चम्मच डालकर अच्छे से सौटे करेंगे। फिर हम मिर्ची डाल देंगे, एक हरी और एक लाल, दोनों का टेस्ट अलग अलग आएगा तड़का में। तो थोड़े से करी लीव्स और एक चम्मच भर के हल्दी। तो हल्दी इसमें मेन इंग्रेडिएंट है और इसके साथ एक मेन इंग्रेडिएंट और है, वो बाद में डालेंगे और आपको बताएंगे। तो यहाँ पर हमने कुक्ड राइस डाला है, उसके बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर कुछ बचे हुए इंग्रेडिएंट्स भी डालकर इसके तड़के को पूरा करेंगे। तो ये है South Indian tadka rice. बहुत ही आसान और किचन में इजीली अवेलेबल सारी चीज़ें हैं जो कि एक restaurant style South Indian tadka rice को कंप्लीट करेंगी। तो यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है और अब हम एक नींबू का रस डालेंगे। तो बिना नींबू के रस डाले आपका South Indian tadka rice बिल्कुल तैयार नहीं होगा, मीन्स कोई स्वाद नहीं होगा अगर आपने नींबू नहीं डाला तो। नींबू का जूस ज़रूर डालें आप।
उसके बाद कुछ हरी धनिया की पत्तियाँ बारीक कटी हुई, उसको डालकर मिक्स करके और हम तड़का राइस सर्व करेंगे। तो South Indian tadka rice बनकर तैयार है, बहुत इजी मीन्स आप सिर्फ पाँच पाँच मिनट में ये सारे ही रेसिपीज़ मेरी बना सकते हैं अगर आपके पास लेफ़्ट ओवर राइस है तो। तो ये बहुत ही इजी और टेस्टी मेथड है एक फ्राई राइस बनाने का, जो कि साउथ इंडिया का है और बहुत ही फेमस है ये। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल है, बिल्कुल कोई भी मसाला वगैरह नहीं है। नेक्स्ट है हमारा जो लास्ट है चाइनीज़ फ्राई राइस। तो चाइनीज़ फ्राई राइस बनाने के लिए हमने ऑयल ले ली है वोक में और डालेंगे चिली, जिंजर और गार्लिक महीन चॉप करके लेना है और एक छोटी प्याज चॉप करके डाल देना है। सारी चीज़ों को अच्छे से सौटे करना है। इन सारी चीज़ों को सौटे कर लेंगे। फिर हम डालेंगे गाजर, शिमला मिर्च और उसके बाद बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी। तो चाइनीज़ फ्राई राइस बना रहे हैं तो ये सारी चीज़ें ज़रूर से जानी चाहिए, तभी जो चाइनीज़ फ्राई राइस का जो टेस्ट होगा एक्चुअल वाला वो आएगा। तो बस तीन सब्जियां काफ़ी हैं। अगर कॉर्न है तो ज़रूर डाल दीजिए, मैंने यहाँ पर कॉर्न का भी यूज़ किया है, बॉइल्ड कॉर्न आप डाल दीजिए। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट सौटे करना है। तो जो ये सब्जियों का कच्चापन है वो निकल जाएगा और ये सौटे करना है आपको हाई फ्लेम पे। जब दो से तीन मिनट सारी चीज़ें कुक हो जाएं तो फिर हमें इसमें थोड़ा सा सोया सॉस और विनेगर डाल देना है, जो कि चाइनीज़ फ्राई राइस का मेन इंग्रेडिएंट है, सोया सॉस और विनेगर। तो हम यहाँ पर इन सारी चीज़ों को मिक्स करते हुए कुक्ड राइस डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। तो बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देना है, सारी चीज़ें मिल जाएं। फिर हम इसमें ऊपर से कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे जो इसको कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डाला है थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और नमक, बस ये कंप्लीट है। गर्मा गर्म सर्व करिए। तब तक के लिए बाय बाय।